खुद का पेशाब पीने के बारे में कोई बमुश्किल ही सोच सकता है, बशर्ते वो कहीं फंसा न हो या उसकी जान न जा रही हो। हालाँकि ऐसे कुछ लोग हैं जो निजी तौर पर अपने घर में इसका इस्तेमाल करते हैं। उदाहरण के तौर पर कैंट नेविंगटन की 33 साल की योग शिक्षक कैली ऑकली ने दावा किया था कि खुद का मूत्र पीने से उन्हें अपनी लंबी स्वास्थ्य समस्याओं से निजात मिली। उनको हाशिमोटो की थायराइड की बीमारी और लंबे दर्द से छुटकारा मिला था। उन्होंने दो साल पहले समाचार एजेंसी प्रेस एसोसिएशन से कहा था कि उन्होंने अपना मूत्र पीना शुरू किया है। कुछ लोग इसे यूरीन थेरेपी कहते हैं, लेकिन इसे यूरोफेजिया भी कहा जाता है। वो कहती हैं, मैंने सुना था कि ये प्रतिरक्षा तंत्र को दोबारा स्थापित करता है, अच्छी सेहत को बढ़ावा देता है और त्वचा के लिए भी अच्छा होता है, इसलिए मैंने सोचा कि इसे आजमाया जाए। इसके बाद उन्होंने यह शुरू कर दिया और अब वो न केवल हर दिन एक जार ताज़ा मूत्र पीती हैं, बल्कि सूती कपड़े को मूत्र में भिगोकर अपने पूरे चेहरे पर भी लगाती हैं। उनका दावा है कि इससे उनकी त्वचा चमकदार हुई है। हैरानी की बात यह है कि केवल कैली ही ऐसी शख्स नहीं हैं जिन्होंने हाल में यूरोफेजिया के लाभ बताए हैं। बीते हफ़्ते अल्बर्टा, कनाडा की 46 वर्षीय ली सैमसन ने द सन से कहा था कि वो अपना मूत्र पीने से शरीर का वज़न कम करने में मदद की उम्मीद कर रही हैं। ली कहती हैं कि उनका वज़न 120 किलोग्राम था, वो इसे कम करने के लिए बेकरार थी। उनको हैरत हुई कि मूत्र इसमें मदद कर सकता है। उनका कहना है, मेरे दोस्त ने यूरिन थेरेपी का मुझे एक यूट्यूब का लिंक भेजा, जिसके बाद मैंने अपना पेशाब पीना शुरू किया। मैंने ये बात तुरंत नोट की कि मैं बहुत अधिक सोडियम ले रही हूँ और फिर अपने खाने से सोडियम हटाने की कसम खाई। ली अब सुबह मूत्र पीने के अलावा ब्रश के बाद उससे गरारा भी करती हैं और इसका आई ड्रॉप के रूप में इस्तेमाल भी। लेकिन इसका इस्तेमाल करने से ज़रा रुकिएगा, क्योंकि डॉक्टर इसके इस्तेमाल की सलाह नहीं देते हैं। हालाँकि उनतालीस वर्षीय फैत कैंटर ने खुद को नहीं रोका। उन्होंने थोड़े दिन पहले ही ये बात सार्वजनिक की थी कि उन्होंने पेशाब पीना शुरू किया है। फेथ मूलतः अबरदीन से हैं, लेकिन अभी पुर्तगाल में रहती हैं। वो कहती हैं कि एक मच्छर के काटने के बाद उन्हें एलर्जी हुई और उनकी आँख सूज गई, जिसके बाद उन्होंने अपना मूत्र पीने की कोशिश की। उनका यह भी कहना है कि शुरू में यह थोड़ा घिनौना लगता था, लेकिन तीन दिन के बाद सूजन ठीक हो गई। फैद के मुताबिक, उसके बाद से मैंने हर सुबह अपना पेशाब पीना शुरू किया और अब मुझे पहले के मुकाबले कम मच्छर काटते हैं। मुझे अब किसी कीड़े के काटने पर सूजन नहीं होती और ना ही खुजली होती है। जून में एक अनाम महिला का वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो अपने कुत्ते का मूत्र पी रही थी। वो उस वीडियो में मूत्र पीने के बाद कहती हैं, जब मैंने अपने कुत्ते का पेशाब पिया तो मैं तनाव में थी, उदास थी और मेरे चेहरे पर बुरे से मुहासे भी थे। इतने सारे लोगों के पेशाब पीने के बावजूद कई डॉक्टरों का मानना है कि यह सेहत के लिए अच्छा नहीं है। एक बात यह भी है कि मूत्र को शरीर से निकला अपशिष्ट पदार्थ कहा जाता है। डॉक्टर जुमैर अहमद ने बीबीसी थ्री से कहा, यह आमतौर पर माना जाता है कि पेशाब जीवाणु रहित होते हैं। हालाँकि ये तब होता है जब आपके गुर्दे में कोई दिक्कत नहीं है। जब ये शरीर से निकलते हैं तो ये जीवाणु से दूषित हो सकते हैं और आपके शरीर में जीवाणु आने से आप बीमार भी हो सकते हैं या फिर कुछ गंभीर शारीरिक जटिलता बन सकती है। डॉक्टर अहमद कहते हैं कि संक्रमण के लक्षण को अगर अलग हटा दिया जाए तो यूरोफेजिया के शारीरिक लाभ के कोई सबूत नहीं मिले हैं। वो कहते हैं कि पेशाब करना वो क्रिया है जिसमें विषाक्त पदार्थ शरीर छोड़ता है।
ऐसे कोई सबूत नहीं है कि शरीर में ऐसे कुछ पदार्थ डालने से स्वास्थ्य को कोई फ़ायदा होता है। हालाँकि पेशाब की थोड़ी मात्रा पीने भर से स्वास्थ्य पर खतरनाक असर ज़रूर हो सकता है। डॉक्टर एंड्रयू थानबर चेताते हुए कहते हैं कि जब आप मूत्र पीते हैं तो खतरनाक अपशिष्ट पदार्थों को वापस शरीर में लेते हैं। उन्होंने बीबीसी थ्री से कहा, पेशाब की पूरी प्रक्रिया गुर्दे की होती है, जो खून को फ़िल्टर करता है और मिनरल के साथ साथ सॉल्ट और अन्य दूसरे पदार्थों को भी बाहर निकालता है। वो कहते हैं, एक सेहतमंद शरीर के पेशाब में पचानवे फ़ीसदी पानी और पाँच फ़ीसदी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं। इन पदार्थों में पोटेशियम और नाइट्रोजन भी है। अगर वो आपके शरीर में अधिक हों तो आपके गुर्दे को नुकसान पहुँचा सकते हैं। साथ ही डॉक्टर थानबर कहते हैं, पेशाब पीना आंत के लिए खराब है और गुर्दे को भी नुकसान पहुँचा सकता है। केवल डॉक्टर ही नहीं, बल्कि पोषण और आहार विशेषज्ञ भी मूत्र पीने को लेकर चेतावनी देते हैं। पोषण विशेषज्ञ कैरी फिटनेस इससे सहमत हैं। वो बीबीसी थ्री से कहती हैं कि ये मिथक है कि मूत्र में पचानवे फ़ीसदी पानी होने से वो पीने लायक है। वो कहती हैं कि अच्छी सेहत के लिए पानी या हर्बल चाय ही पीनी चाहिए। तो कुल मिलाकर जानकार, डॉक्टर और विशेषज्ञ मूत्र पीने की सलाह देते नहीं दिखते।